हाँ, पहला क्वेश्चन देखिए, सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिएगा, ऐसे प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे। प्रश्न देखिए, ए, बी और सी का औसत वजन 45 किलोग्राम है। यदि ए और बी का औसत वजन 40 किलोग्राम हो और बी और सी का 43 किलोग्राम हो तो बी का वजन किलोग्राम में कितना होगा, ये पूछ रहा है। किसका वजन पूछ रहा है, बी का वजन पूछ रहा है। तो आप सभी स्टूडेंट इसको आंसर देने का प्रयास करिए। हाँ, ऐसे क्वेश्चन हम आप लोगों को कराए भी है, ध्यान दीजिए। ए, बी और सी का औसत वजन क्या है, 45। तो कुल वजन क्या होगा दोस्तों बताइएगा। ए प्लस बी का, ए प्लस बी, ध्यान दीजिए, A plus B plus C का कुल वजन क्या होगा बताइए। तीन लोग है ना, ए बी सी, तो बटा तीन और गुने बराबर में क्या होता है, 45 होता है, ऐसे ना। तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं तीन गुने पैंतालीस, कुल वजन क्या होगा, तीन लोग हैं, 45 किलोग्राम औसत है, तो तीन गुने पैंतालीस, तो क्या हो जाएगा 135 किलोग्राम। ध्यान दीजिएगा, ए बी और सी का कुल वजन क्या होगा, 135 किलोग्राम। बहुत अच्छे, वेरी गुड। अब देखिए कह रहे हैं यदि ए और बी का औसत वजन 40 किलोग्राम हो, किसका, ए प्लस बी का औसत वजन क्या दिया रहा है, 40 किलोग्राम। दो लोग हैं और 40 किलोग्राम है, तो कुल वजन दो गुने चालीस मतलब 80 किलोग्राम। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, समझ में आएगा। फिर कह रहे हैं बी और सी का 43 किलोग्राम हो, यानी कि बी प्लस सी दिया हुआ है, कितने लोग हैं, दो लोग हैं और 43, तो 43 दूना के दोस्तों क्या होगा, हाँ 86। ध्यान दीजिए, तो हम लोगों से पूछ क्या रहा है, बी का वजन पूछ रहा है। तो अगर हम इसको जोड़ेंगे, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, अगर हम इसको जोड़ेंगे तो ए प्लस बी और बी प्लस सी, यानी इसमें क्या हो जा रहा है देखिए, हाँ ध्यान दीजिए दो बी हो रहा है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, इसमें क्या हो रहा है, दो बी हो रहा है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। तो इसको जोड़ेंगे तो क्या होगा, देखिए इन दोनों समीकरण को यहां पे हम लिख देते हैं, समीकरण वन, समीकरण दो और ये आपका है समीकरण तीन, ठीक है। समीकरण दो और तीन को हम क्या कर रहे हैं, जोड़ रहे हैं, तो ये क्या होगा, A plus two B plus C. ध्यान दीजिए दो बी हो रहा है, ठीक है, बराबर क्या हो रहा है दोस्तों, कुल वजन क्या, 80 और छियासी, अस्सी अस्सी एक सौ साठ और छह एक सौ छाछठ। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, सिंपल है। अब देखिए, अब इसमें से क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, दो और तीन तो हम जोड़ लिए, इसमें से क्या करेंगे, इसको घटाएंगे। किसको घटाएंगे, पहला समीकरण को माइनस करेंगे, तो a plus B plus C बराबर क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, एक सॉरी क्या है? 135। हाँ सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, क्या है? 135 है, ठीक है। हाँ तो क्या करेंगे, इसको हम माइनस करेंगे, यानी जो पहला समीकरण है इसको हम माइनस करेंगे, ठीक है, माइनस करेंगे तो ये कट जाएगा, ये कट जाएगा, टू बी में से वन बी जाएगा तो बी बचेगा, और इधर क्या बचेगा, छह में से पांच जा एक, तीन में से तीन जा तीन, इकतीस। वी का वजन क्या होगा, इकतीस होगा। क्या होगा, इकतीस किलोग्राम। देखिए किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में, तो आपका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे। हाँ बहुत अच्छे, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, सिंपल है, कुछ नहीं है, सिंपल है। क्या हो जाएगा, इकतीस किलोग्राम हो जाएगा वी का वजन। देखिए तो आ रहा है समझ में, बहुत अच्छे, सभी स्टूडेंट का आ रहे हैं, अच्छी बात है। हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहां देखिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। ये भी क्वेश्चन क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखेंगे सभी स्टूडेंट। क्वेश्चन है, P तथा Q की मासिक औसत आय बीस हजार रुपए है, Q तथा R की मासिक औसत आय चालीस हजार रुपए है, R की मासिक आय P की मासिक आय से कितनी अधिक है। ध्यान दीजिएगा, यहां पे क्या बोल रहे हैं, R की मासिक आय P की मासिक आय से कितनी अधिक है। यहां पे ध्यान दीजिए, पहले तो समझिए, यहां पे P तथा Q की मासिक औसत आय क्या दिया हुआ है, औसत आय है दो लोगों की, क्या ध्यान दीजिएगा बीस हजार, किसका, P plus Q का। क्या है दोस्तों, ध्यान दीजिए, दो लोग हैं, औसत आय क्या है, बीस हजार है। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्या है, बीस हजार है। तो कुल इनकम इनका दोस्तों क्या हो जाएगा, बीस दुना के चालीस हजार, क्या होगा, चालीस हजार। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। टोटल आय क्या हो जाएगा पी क्यू का, चालीस हजार होगा, क्योंकि औसत आय बीस हजार है, यानी प्रत्येक बीस हजार कमा रहा है तो दो का क्या हो जाएगा, चालीस हजार, क्योंकि पी प्लस क्यू दो लोग हैं, ठीक है। अब देखिए आगे कह रहा है क्यू तथा आर की मासिक औसत आय चालीस हजार है। ध्यान दीजिएगा, क्यू तथा आर, सभी स्टूडेंट अच्छे देखिए, क्यू प्लस आर का क्या है दोस्तों, दो लोग हैं और औसत आय क्या है, चालीस हजार है। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे तो कुल इनकम क्या हो जाएगा, अस्सी हजार हो जाएगा। क्या होगा, अस्सी हजार हो जाएगा। यहां तक तो आप सभी स्टूडेंट समझ रहे हैं, अच्छी बात है, ठीक है। क्या कह रहे हैं दोस्तों, ये कह रहे हैं आर की मासिक आय पी की मासिक आय से कितनी अधिक है, यानी कि आर की मासिक आय पी की मासिक आय से कितनी है, आर माइनस पी पूछ रहा है। हाँ क्या पूछ रहा है, आर में से पी को घटा देंगे तो जो ज्यादा होगा वो आ जाएगा। आर माइनस क्या पूछ रहा है, आर माइनस पी पूछ रहा है। तो पहले समीकरण में ध्यान दीजिएगा, जो ये पहला समीकरण है इसको दूसरे समीकरण से घटा देंगे, माइनस कर देंगे। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। तो ये हो जाएगा Q plus R, ध्यान दीजिए ये दूसरा, और माइनस क्या हो जाएगा पी और माइनस क्या हो जाएगा क्यू। सभी स्टूडेंट अच्छे से देखिए। हाँ, और बराबर में क्या होगा दोस्तों, अस्सी हजार। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे। अस्सी हजार माइनस क्या होगा, चालीस हजार। ठीक है, ये हो गया। तो यहां से देखिए minus Q plus Q cut गया, आर माइनस पी आ गया। क्या आ गया, आर माइनस पी बराबर क्या आ गया दोस्तों, अस्सी में से चालीस जाएगा, चालीस, हाँ चालीस हजार हो जाएगा। हाँ, आर की ध्यान दीजिएगा, आर की मासिक आय पी की मासिक आय से कितनी अधिक है, चालीस हजार। किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में है। हाँ, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा जितने भी स्टूडेंट का आ रहा है। थोड़ा सा दिमाग लगाना है, ज्यादा नहीं। हाँ, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, समझ में आने लगेगा। ठीक है, हाँ, सेकंड वाले समीकरण में से पहले वाले को माइनस किए तो क्या आ गया, आर माइनस पी. यही तो पूछ रहा है, आर की मासिक आय पी की मासिक आय से कितनी अधिक है। ठीक है, तो आर माइनस पी, मान लीजिए आप हैं और आपका भाई है, ठीक है, मान लीजिए आप हैं और आपके भाई है, ठीक है, तो बोल रहा है आपकी आय आपके भाई की आय से कितनी अधिक है, तो क्या करेंगे, अपनी आय में से अपने भाई की आय को माइनस करेंगे तो आपकी अधिक वाली इनकम आ जाएगी। वही इधर आ रहा है आर माइनस पी. हाँ, समझने का प्रयास करिए, सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे। जितने भी स्टूडेंट का सी आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए आगे देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, ध्यान दीजिएगा। यहां देखिए क्वेश्चन तीसरा है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। तीन संख्याओं का औसत साठ है, इनमें पहली संख्या दूसरी की दोगुनी और दूसरी संख्या तीसरी संख्या की तीन गुनी है, तदनुसार सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर कितना होगा। दोनों संख्याओं का अंतर पूछ रहा है। इसमें तो पहले आपको ज्यादा कुछ करना नहीं है दोस्तों। तीन संख्याओं का औसत दिया है साठ। क्या दोस्तों, तीन संख्याओं का औसत है साठ, तो तीन संख्याओं को सम क्या होगा, साठ गुने तीन एक सौ अस्सी। हाँ, या योग कह लीजिए, तीन संख्याओं का योग क्या होगा, एक सौ अस्सी होगा, ये समझ रहे हैं। और इसमें कह रहा है दोस्तों तीन संख्याएं, फर्स्ट और कौन है, ध्यान दीजिए सब स्टूडेंट, सेकंड और थर्ड का रेशियो दिया हुआ है। क्या रेशियो है, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, रेशियो क्या है, कह रहे पहली संख्या दूसरी की दोगुनी है। अभी ध्यान दीजिए, पहली संख्या दूसरी की दोगुनी, अगर ये एक है तो ये क्या होगा, दो होगा। फिर आगे कह रहे हैं दूसरी संख्या तीसरी संख्या की तीन गुनी है, ये तीन गुनी है, तो ध्यान दीजिए यहां पे ये एक होगा तो ये तीन होगा, और ये क्या होगा दोस्तों, ध्यान दीजिए, पहली संख्या दूसरी की दो गुनी है, ये छह होगा।
अच्छे से समझने का प्रयास करिए, कैसे हो रहा है समझिए। पहले आप कुछ भी लिख सकते हैं, लेकिन पूरे अच्छे तरीके से लिखने के लिए पूरा पढ़ना पड़ेगा। यहां कह रहे हैं पहली संख्या दूसरी की दो गुनी है। ध्यान दीजिए, पहली संख्या दूसरी की दो गुनी है कि नहीं? ये तीन है तो छह है, दो गुनी है। फिर कह रहे हैं दूसरी संख्या तीसरी की तीन गुनी है, ये दूसरी संख्या तीसरी की तीन गुनी है, ये एक है तो ये तीन गुना है। समझ रहे? ये हो गया। रेशियो क्या रहा है? Six is to three is to one का। समझने का प्रयास करिए। पूछ क्या रहा है दोस्तों, तदनुसार सबसे बड़ी सी संख्या और सबसे छोटी संख्या का अंतर कितना होगा। पहले तो ये रेशियो देखिए, छह तीन नौ एक दस, कितना हो रहा है टोटल रेशियो? दस हो रहा है। दस रेशियो बराबर संख्या क्या हो रहा है? एक सौ अस्सी हो रहा है। तो एक रेशियो बराबर दोस्तों क्या होगा बताइए, दस से भाग करेंगे एक सौ अस्सी में तो ये अठारह हो जाएगा। एक रेशियो बराबर 18 हो रहा है। सभी स्टूडेंट समझिए, एक रेशियो बराबर 18 है तो पूछ क्या रहा है दोस्तों, यहां पे आप सभी संख्याएं निकाल लीजिए या इनका डायरेक्ट अंतर। पहली और ध्यान दीजिएगा, सबसे बड़ी, सबसे बड़ी छह के रेशियो में और सबसे छोटी एक के, इसका अंतर रेशियो में क्या होगा? पांच होगा। तो एक रेशियो बराबर 18, तो पांच रेशियो बराबर पांच गुने अठारह, मतलब कि नब्बे। अंतर क्या होगा? नब्बे होगा। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आप चाहते तो ऐसे भी कर सकते थे। पहला क्या होगा, एक रेशियो बराबर क्या है अठारह, तीन रेशियो बराबर दोस्तों अठारह तिहाई चौवन, सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे, और अठारह छक्के एक सौ आठ, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। हाँ, तो इन दोनों का अंतर क्या होगा, 108 और 18 का अंतर क्या होगा, 90 होगा। आप ऐसे भी कर सकते हैं, या डायरेक्ट रेशियो का कंपैरिजन करिए, रेशियो में कितने का अंतर है, पांच का, तो पांच रेशियो बराबर नब्बे। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे। उम्मीद करते हैं आप सभी स्टूडेंट बहुत अच्छे तरीके से समझ रहे हैं। हाँ, समझने का प्रयास करिए, इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, हमेशा ऐसे प्रश्न एग्जाम में पूछे जाते हैं। हाँ, एकदम सही, बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। हाँ, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखने की जरूरत है। क्वेश्चन नंबर फोर, तीन संख्याओं में दूसरी संख्या पहली संख्या से दो गुनी और तीसरी संख्या से तीन गुनी है। यदि तीनों संख्याओं का औसत तैंतीस हो, सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? तीनों संख्याओं का औसत क्या बोला है दोस्तों? तैंतीस बोला है। तीनों संख्याओं का औसत क्या बोला है? तैंतीस। तीन गुने तैंतीस, मतलब इसका सम क्या होगा, योग क्या होगा? निन्यानवे। तीन तिरीके नौ, तीन तिरीके नौ, निन्यानवे होगा। यहां तक तो समझ रहे हैं, ठीक है। अब देखिए तीन संख्याएं लेंगे, फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, इनका यहाँ पे क्या दिया हुआ है दोस्तों, ध्यान दीजिए रेशियो तीन संख्याओं में दूसरी संख्या पहली की दोगुनी, ध्यान दीजिए दूसरी संख्या, अभी आप कुछ भी मान सकते हैं बैलेंस करने के लिए, अभी आप कुछ भी मान सकते हैं, ध्यान दीजिएगा, जरूरी नहीं कि पहली बार में सही मानेंगे, हाँ हो सकता है इसको चेंज करना पड़े। देखिए कह रहे हैं दूसरी संख्या, ध्यान दीजिएगा, पहली की दो गुनी, पहली अगर एक है तो ये दो है, समझ रहे हैं ना। फिर आगे पढ़ेंगे, ध्यान दीजिएगा, बोल रहे हैं दूसरी संख्या पहली से दो गुनी और तीसरी संख्या से, ध्यान दीजिएगा, तीसरी संख्या से तिगुनी है, ध्यान दीजिएगा, तीसरी संख्या से ये तीन गुनी है, तो कुछ नहीं करना है, तीसरी से ये तीन गुनी है ना, अगर ये एक है तो ये क्या होगा दोस्तों, तीन होगा। और यहाँ पे कह रहा था दोस्तों दूसरी संख्या पहली संख्या से दो गुनी है, यानी कि ये क्या होगा, 1.5 होगा। हाँ बैलेंस करना सीखिए आप सभी स्टूडेंट, ध्यान दीजिएगा, बैलेंस करना सीखिए, समझ में आएगा आप लोगों को। देखिए अब यहाँ पे देखिए, अब ये बैलेंस हो गया, दूसरी संख्या पहली संख्या से दो गुनी, दूसरी संख्या पहली से क्या है दो गुनी, ये डेढ़ है तो ये तीन, डेढ़ दुना के तीन, समझ रहे हैं। आगे कह रहा है और तीसरी संख्या से तिगुनी है, ये देखिए तीसरी संख्या से ये दूसरी क्या है तीन गुनी, ये एक है तो ये तीन है, ठीक है। हाँ बैलेंस करना सीखिए। अब इसको क्या कर सकते हैं आप, रेशियो में ही रहने दे, ध्यान दीजिए दशमलव में भी रहने सकते हैं। ये रेशियो आया है, इसको आप क्या कर सकते हैं दस से गुना कर दीजिए तो ये पंद्रह हो जाएगा, ये तीस हो जाएगा और ये दस हो जाएगा। हाँ पंद्रह तीस दस। अब इसको कटा सकते हैं पांच से, या आप इसको भी कटा सकते थे, तो पांच तिहाई पंद्रह, पांच छह के तीस और पांच दुना के दस, three is to six is to two, ये इसका रेशियो आया, ठीक है। पूछ क्या रहा है हमसे दोस्तों, हम लोगों से पूछा है यदि तीनों संख्याओं का औसत तैंतीस हो तो सबसे बड़ी संख्या क्या होगी। सबसे बड़ी संख्या किस रेशियो में है, छह के रेशियो में, इसी का मान पूछा है, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, पहले रेशियो जोड़िए, तीन छह नौ दो ग्यारह, ग्यारह रेशियो बराबर क्या आ रहा है दोस्तों यहाँ पे निन्यानवे, ध्यान दीजिएगा। तो एक रेशियो बराबर क्या होगा नौ, एक रेशियो बराबर क्या होगा नौ, तो छह रेशियो बराबर क्या होगा दोस्तों छह गुने नौ, नौ छह के चौवन, चौवन किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर बी में है आपका, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। हाँ जितने भी स्टूडेंट का ऑप्शन नंबर बी आ रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। समझने का प्रयास करिए, कुछ नहीं करना है, रेशियो को बैलेंस करना सीखिए सभी स्टूडेंट। हाँ कैसे रेशियो रखते हैं, सही रेशियो कैसे रखते हैं, ठीक है। हाँ ज्यादा पॉइंट में भी ना जाए, बटे में ना जाए, सिंपल रखिए, तुरंत आंसर आएगा। और यहाँ पे दिया हुआ है दोस्तों, यहाँ पे क्या बोला है, तीनों संख्याओं का औसत तैंतीस, तो तीन गुने तैंतीस बराबर निन्यानवे, और यहाँ पे रेशियो जोड़े तीन छह नौ दो ग्यारह रेशियो बराबर निन्यानवे, तो एक रेशियो बराबर नौ। कोई भी संख्या निकाल सकते हैं, तो नौ छह के चौवन, नौ दूना के अठारह, नौ तिरी सत्ताईस, सभी संख्याएं चाहे तो निकाल सकते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर फाइव, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे, प्रश्नों को नोट जरूर करेंगे। हाँ, प्रश्नों को नोट जरूर करेंगे, ध्यान दीजिए। क्वेश्चन नंबर फाइव भी काफी इंपॉर्टेंट है। हाँ, ध्यान दीजिए, क्वेश्चन क्या कह रहा है, सभी स्टूडेंट पहले पढ़िए। क्वेश्चन कह रहा है एक आदमी तेरह वस्तुएं प्रत्येक सत्तर रुपए दाम वाली पंद्रह, ध्यान दीजिएगा, प्रत्येक सत्तर रुपए दाम वाली पंद्रह वस्तुएं साठ रुपए दाम वाली, ध्यान दीजिएगा, पंद्रह वस्तुएं साठ रुपए दाम वाली, ध्यान दीजिएगा, तेरह वस्तुएं सत्तर रुपए दाम वाली, ध्यान दीजिएगा। यहां पे प्रश्न को पहले समझिएगा सभी स्टूडेंट। एक आदमी तेरह वस्तुएं प्रत्येक सत्तर रुपए दाम वाली, पंद्रह वस्तुएं साठ रुपए दाम वाली और बारह वस्तुएं पैंसठ रुपए दाम वाली खरीदी, प्रति वस्तु औसत दाम है। ध्यान दीजिएगा, इसका आंसर आप लोग दे सकते हैं। ध्यान दीजिएगा, तेरह वस्तु, पंद्रह वस्तु और बारह वस्तु, और यहाँ पे क्या है, गुना ही करना है, भाग देना है। तेरह वस्तुएं सत्तर रुपए दाम वाली, तेरह गुने सत्तर, ठीक है, औसतन दाम है ना, तो टोटल प्लस पंद्रह वस्तुएं क्या है दोस्तों, साठ रुपए दाम वाली, पंद्रह गुने साठ प्लस बारह वस्तुएं क्या है, पैंसठ, बारह गुने पैंसठ बटा में क्या होगा, टोटल वस्तु क्या है दोस्तों बताइए, तेरह पंद्रह बारह, तेरह पंद्रह बारह, तो जोड़ सकते हैं यहाँ पे तेरह पंद्रह अट्ठाईस बारह चालीस। समझ में आ रहे हैं? आंसर दीजिए, कुछ स्टूडेंट आंसर दे रहे हैं, अच्छी बात है, ध्यान दीजिएगा। तो आप यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा है तो तेरह सभी को जोड़ते हैं ना, तेरह प्लस पंद्रह प्लस बारह, हाँ तेरह पंद्रह अट्ठाईस बारह चालीस, ठीक है। तो अब यहाँ पे तेरह सत्ते इक्यानवे, ध्यान दीजिए, नौ सौ दस प्लस पंद्रह छक्के नब्बे, नौ सौ, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। अब बारह गुने पैंसठ करेंगे तो बारह पच्चीस साठ का जीरो हासिल छह, बारह छक्के बहत्तर छह अठहत्तर, सात सौ अस्सी बटा क्या होगा चालीस। अब आंसर आप लोग दे सकते हैं, अब आंसर आप लोग दे सकते हैं। देखिए ज्यादा कुछ नहीं करना है, 900, 900, देखिए 910, 900 और 780, ज्यादा कुछ इसमें नहीं करना है, ठीक है, आंसर दे सकते हैं। तो देखिए 9 9 18 और 18 7 25 और 2500 ये 90 होगा, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट क्या हो रहा है। देखिए 9 9 18 और 18 और 7, 18 7 25 और 80 10 90, 25 90, क्या रहा है 25 90, ध्यान दीजिए कहां पे गलत हो रहा है, पच्चीस नब्बे बटा चालीस, तो चार से ये कट जाएगा। अब देखिए चार छह के चौबीस, ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या होगा उन्नीस होगा, चार चौक को सोलह, ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट यहाँ पे क्या होगा तीस होगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तीस होगा, तो चार अठे ध्यान चार सत्ते अट्ठाईस और चार पच्चे बीस, चौसठ दशमलव सात पांच, क्या आ रहा है, हाँ चौसठ दशमलव सात पांच, वेरी गुड, एकदम सही है जितने भी स्टूडेंट का। हाँ, पच्चीस नब्बे कितना आ रहा है? पच्चीस नब्बे, जोड़ के देखिए, नौ सौ, नौ सौ, अठारह सौ और अठारह सौ, सात सौ, पच्चीस सौ और दस ये अस्सी, ये अस्सी दस नब्बे, पच्चीस नब्बे बटा क्या हो रहा है? चालीस हो रहा है, ठीक है। हाँ, तो आंसर क्या आएगा? चौसठ दशमलव सात पांच। क्या आएगा आंसर दोस्तों? चौसठ दशमलव सात पांच रुपए। हाँ, प्रत्येक वस्तु का औसतन मूल्य क्या आ जाएगा? चौसठ दशमलव सात पांच रुपए। Option number B, very good. हाँ, जितने भी स्टूडेंट का ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ, बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, पेन उठाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में पेन उठाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर देना है, ध्यान दीजिएगा। और इंपॉर्टेंट टाइप का क्वेश्चन है, ऐसे प्रश्न हमेशा एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्या बोल रहे हैं? किसी कक्षा में 50 विद्यार्थी हैं, 50 केजी भार वाला एक विद्यार्थी चला जाता है तथा उसके स्थान पर एक नया विद्यार्थी आ जाता है, जिससे कक्षा का औसत भार 1.2 केजी बढ़ जाता है। नए विद्यार्थी का भार ज्ञात कीजिए। ज्यादा कुछ नहीं करना है। कितना औसत भार बढ़ता है दोस्तों? आधा केजी। और 50 केजी वाला गया है ना, ध्यान दीजिएगा, 50 केजी वाला क्या हुआ है? गया है, और इसके स्थान पे एक आया है। टोटल विद्यार्थी कितने हैं? 50। ध्यान दीजिएगा, टोटल विद्यार्थी कितने हैं? 50। औसत वजन क्या हो जाता है? आधा केजी। औसत वजन जब बढ़ता है मतलब क्या होता है? सब में आधा आधा केजी बढ़ेगा। हाँ, औसत वजन बढ़ने का मतलब क्या होता है? पूरी क्लास में आधा आधा केजी सबका बढ़ गया, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो आधा आधा केजी बढ़ रहा है औसत वजन, तो वजन कितना बढ़ेगा? वन बाई टू, यही ना, पचास में वन बाई टू यानी कि दो से कटाएंगे पच्चीस। हाँ, पच्चीस केजी दोस्तों क्या होगा? बढ़ेगा, पच्चीस केजी की वृद्धि होगा। <coughs> हाँ, ध्यान दीजिए सब स्टूडेंट, पचास के स्थान पे गया है, ध्यान दीजिए, पचास वाला वजन वाला गया है, इसके स्थान पे एक आया है, तो जो आया है दोस्तों क्या हुआ है? प्लस पच्चीस केजी एक्स्ट्रा है, तभी सबका आधा आधा केजी बढ़ेगा ना। तो पचास में पच्चीस जोड़ेंगे पचहत्तर केजी। जो नया विद्यार्थी आया है उसका वजन क्या होगा दोस्तों? नए विद्यार्थी का ध्यान दीजिएगा, नए विद्यार्थी का भार क्या होगा बताइए? 75 केजी, ये आंसर हो जाएगा। प्रश्न में, हाँ, इस प्रश्न में ज्यादा कुछ नहीं करना है, समझ में आ रहा है ना? ध्यान दिए, एक गया उसके स्थान पे एक आया, स्टूडेंट रह गए पचासी, ठीक है। हाँ, वजन क्या हो गया? आधा केजी बढ़ गया, औसत वजन बढ़ा है, औसत भार बढ़ा है आधा केजी, तो पचास में आधा आधा केजी सब में बटेगा तो क्या होगा? पच्चीस केजी बढ़ेगा। तो पचास के स्थान पे जो पचास आया है दूसरा, उसका वजन क्या है? पचहत्तर है। उम्मीद करते हैं सभी स्टूडेंट समझ रहे होंगे, इसमें पेन उठाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर दिया जाता है, ठीक है। हाँ हाँ, वेरी गुड, सभी स्टूडेंट का 75 केजी आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, बहुत अच्छे, शानदार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, क्वेश्चन नंबर सेवन है, एक क्रिकेट खिलाड़ी की दसवीं, दस पारियों के रनों का औसत बत्तीस था। खिलाड़ी अगली पारी में कितने रन बनाए कि उसके रनों का औसत चार अधिक हो? इसका आंसर आप लोग देंगे। प्रश्न सिंपल है, आंसर दीजिए इसका। एक क्रिकेट खिलाड़ी की, ध्यान दीजिएगा, दस दस पारियों के रनों का औसत बत्तीस था। दस पारियों के रनों का औसत क्या था? बत्तीस का। तो बत्तीस दा में तीन सौ बीस रन, ठीक है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। कह रहे खिलाड़ी अगली पारी में कितने रन बनाए कि उसके रनों का औसत चार अधिक हो। अगली पारी मतलब ग्यारहवीं पारी में कितने बनाए कि क्या औसत चार अधिक हो, बत्तीस चार छत्तीस हो, बस यही तो कर रहे। तो ग्यारह गुने छत्तीस, ग्यारह छह के छाछठ के छह, हासिल छह, ग्यारह तीन तैतीस, छह उनतालीस। हाँ घटा सकते हैं आप सभी स्टूडेंट, घटा सकते हैं, क्या होगा? बहुत अच्छे, वेरी गुड। 76 जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, देखिए ये क्वेश्चन देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, लेकिन ऐसे प्रश्नों को भी सॉल्व करने के लिए पेन उठाने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर देना है, एक्स मानने की भी कोई जरूरत नहीं है, डायरेक्ट आंसर दे सकते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक बल्लेबाज सत्रहवीं पारी में सत्तासी रन बनाता है और इस प्रकार उसका औसत तीन बढ़ जाता है। ध्यान दीजिए, इस प्रकार उसका औसत तीन रन बढ़ जाता है। सत्रहवीं पारी के बाद उसका औसत ज्ञात कीजिए। हाँ, सत्रहवीं पारी के बाद उसका औसत क्या होगा ये पूछ रहा है। ध्यान दीजिए, यहां पे आंसर देने का प्रयास करेंगे। ध्यान दीजिए, सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे। हाँ, सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे। एक बल्लेबाज सत्रहवीं पारी में सतासी रन बनाता है और इस प्रकार उसका औसत तीन रन बढ़ जाता है। सतासी रन बनाया है, औसत क्या हो गया है, तीन रन बढ़ जाता है। सत्रहवीं पारी के बाद उसका औसत रन ज्ञात करे। ध्यान दीजिए, उसका औसत ज्ञात करे बोल रहा है, क्या होगा सत्रहवीं पारी तक। ध्यान दीजिएगा, तो सत्रह गुने तीन, सब में तीन तीन रन, क्योंकि तीन रन बढ़ रहा है तो सत्रह गुने तीन क्या होगा। ध्यान दीजिएगा, सोलहवीं पारी तक क्या रन रहा होगा। ध्यान दीजिएगा, सोलहवीं पारी तक इसका रन क्या रहा होगा, ध्यान दीजिए, अभी हम आपको बता रहे हैं। तो सत्रह रन सब में बनाएगा, क्योंकि औसत रन तीन बढ़ रहा है, सत्रह पारी है तो सत्रह तिया इक्यावन। ध्यान दीजिए, सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। तो सत्रह गुने तीन तो क्या होगा, फिफ्टी वन। 51 क्या करेंगे, 87 में से घटाएंगे, 87 में से 51 घटाएंगे तो क्या होगा दोस्तों बताइएगा, सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। 87 में से घटाएंगे, 7 में से 1 जा 6, 8 में से 5 जा क्या होगा 3। ध्यान दीजिए, सोलहवीं पारी तक ध्यान दीजिएगा, इसका औसत क्या रहा दोस्तों, 36 रहा।
हाँ, सोलहवीं पारी में इसका औसत क्या रहा, ध्यान दीजिएगा, छत्तीस रहा। और यहाँ पे कह रहा है सत्रहवीं पारी में सतासी रन बनाता है और इस प्रकार उसका औसत रन तीन बढ़ जाता है। सत्रहवीं पारी के बाद उसका औसत रन ज्ञात कीजिए। कुछ नहीं करना है, तीन बढ़ता है ना, तो छत्तीस प्लस तीन, तीन कब बढ़ा है, जब इक्यावन रन ज्यादा हुआ है, ठीक है, ये समझ रहे हैं ना। हाँ, तो छत्तीस में तीन जोड़ेंगे तो क्या होगा, उनतालीस। हाँ, ऑप्शन नंबर ए, औसत क्या होगा दोस्तों, थर्टी नाइन। कुछ नहीं करना है। हाँ, आंसर आ रहा है आप सभी स्टूडेंट का थर्टी नाइन। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, समझने का प्रयास करिए, सारे क्वेश्चन समझ में आएंगे। वेरी गुड, जितने भी स्टूडेंट का उनतालीस आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन कराते हैं, अभी और क्लियर होगा, सारे क्वेश्चन क्लियर होंगे, बस आप समझते हुए चलिए। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, एक बल्लेबाज की बारहवीं पारी का स्कोर 120 रन है और इस प्रकार ध्यान दीजिएगा, और इस तरह से उसके औसत में पांच रन की वृद्धि होती है। बताएं कि बारहवीं पारी के बाद उसका औसत स्कोर क्या है। बारहवीं पारी का स्कोर क्या है, ध्यान दीजिएगा 120। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, इस तरह से उसके सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए, इस तरह से उसके औसत में पांच रन की वृद्धि होती है। कितना होती है औसत में, ध्यान दीजिए पांच रन की वृद्धि होती है। बताएं कि बारहवीं पारी के बाद उसका औसत स्कोर क्या है। सभी स्टूडेंट इसका आंसर दे सकते हैं, ठीक है। बारहवीं का क्या है दोस्तों, 120 है, देखिएगा सभी स्टूडेंट। हाँ, पांच रन की औसत में वृद्धि होती है, तो बारह में पांच की वृद्धि हो रही है, तो बारह गुने पांच मतलब क्या होगा बताइएगा, बारह गुने पांच का मतलब क्या होगा, साठ। समझ रहे हैं सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करिए, साठ हो रहा है ना। हाँ, तो 120 में से जब 60 माइनस करेंगे तो पहले क्या था, ग्यारहवीं पारी में 60 था, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, साठ था ग्यारहवीं पारी में, अब पांच की रन की वृद्धि हो रही है औसत में, तो 60 प्लस पांच, 65। ऑप्शन नंबर क्या होगा, बी सही हो जाएगा, जितने भी स्टूडेंट का आ रहा है आंसर। हाँ बहुत अच्छे, वेरी गुड, ध्यान दीजिएगा, बारहवीं पारी में ये रहा, तो ग्यारहवीं पारी में ध्यान दीजिए करना क्या है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। हाँ बारह पच्चे, क्योंकि बारहवीं पारी बारह पच्चे पांच पांच रन की वृद्धि हो रही है ना, तो बारह पच्चे साठ रन की वृद्धि हुई है, ठीक है। तो ग्यारहवीं पारी में क्या रहा होगा, साठ रहा होगा, बारहवीं पारी में क्या होगा, साठ प्लस पांच, औसत में पांच की वृद्धि, पैंसठ। हाँ पैंसठ जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है। हाँ एक सौ बीस माइनस साठ प्लस पांच, वेरी गुड, एकदम सही, सिक्सटी फाइव होगा। जितने भी स्टूडेंट का आंसर आ रहा है आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, कुछ भी ज्यादा करने की जरूरत नहीं है, कुछ भी ज्यादा करने की जरूरत नहीं है, बस यहां पे आप लोग समझेंगे, ठीक है। हाँ बारह पच्चे साठ, एक सौ बीस में से साठ घटाएंगे साठ, और पांच रन की औसत में वृद्धि हो रही है तो साठ पांच पैंसठ, बारहवीं पारी के बाद औसत उसका औसत रन क्या होगा, पैंसठ हो जाएगा, सिक्सटी फाइव, एकदम सही, सभी स्टूडेंट सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा।
क्वेश्चन नंबर दस देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर दस हम आपको बता दें दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। ऐसे प्रश्न हमेशा एग्जाम में आते हैं। प्रश्न है, आठ पुरुषों की औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है यदि उनमें से दो पुरुषों की जिनकी आयु 21 व 23 वर्ष है के स्थान पर दो नए पुरुषों को लिया जाता है। दोनों नए पुरुषों के, ध्यान दीजिएगा, दोनों नए पुरुषों की औसत आयु क्या होगी? दोनों नए पुरुषों की क्या बोल रहे हैं? औसत आयु पूछ रहा है। ध्यान दीजिए, समझने का प्रयास करिए, प्रश्न में कुछ भी नहीं है। इसका आंसर आप लोग दीजिए तो आठ पुरुषों की औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है, ध्यान दीजिएगा, औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है। हाँ ध्यान दीजिए, यदि उनमें से दो पुरुषों जिनकी, ध्यान दीजिएगा, जिनकी क्या बोल रहे हैं, आयु 21 और 23 वर्ष है, तो कुछ नहीं करना है, 21 प्लस 23 क्या होगा दोस्त, दो बताइए तो सभी स्टूडेंट, 21 और 23 को जोड़ेंगे तो क्या होगा? ध्यान दीजिए, 21 और 23 को जोड़ेंगे तो क्या होगा सभी स्टूडेंट बताइए, तीन एक चार दो दो चार चौवालीस, ठीक है। हाँ ये 44 वर्ष के आए हैं और यहां पे क्या बोल रहा है, ध्यान दीजिएगा, आठ पुरुषों की औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है, मतलब क्या हो रहा है, 16 वर्ष की वृद्धि होगी। औसत में दो वर्ष बढ़ना, आठ पुरुष है तो आठ दूना के सोलह, समझिए तो यहाँ पे आठ पुरुषों की औसत आयु दो वर्ष बढ़ती है, मतलब आठ गुने दो मतलब सोलह वर्ष बढ़ा है, ठीक है, सोलह वर्ष बढ़ा है। समझने का प्रयास करिए, समझ में आप लोगों को आएगा। हाँ सोलह वर्ष बढ़ा है, ठीक है। पुरुषों ध्यान दीजिए, यदि उनमें से उनमें से दो पुरुषों जिनकी आयु 21 और 23 वर्ष है के स्थान पर दो पुरुष लिया जाता है, हाँ दो पुरुष लिया जाता है, तो कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, तो 44 वर्ष के थे, 16 वर्ष और बढ़ जाएगा, तो 44 और 16 दोस्तों क्या होगा बताइए सभी स्टूडेंट, 60 हो जाएगा, ठीक है। 60 वर्ष के अब जो आए हैं, अब उनकी क्या हो गई है, 60 वर्ष, तो औसत दो नए पुरुषों की औसत आयु साठ बटा दो तीस होगा आंसर। क्या होगा, यहां दो नए पुरुषों की औसत आयु पूछ रहा है, ध्यान दीजिए, तीस वर्ष होगा दो पुरुषों की औसत आयु जो आए हैं। कुछ नहीं है, समझिए एक बार और समझिए, प्रश्न में कुछ भी नहीं है, प्रश्न बहुत ही आसान है, ध्यान दीजिए, प्रश्न बहुत ही आसान है। क्या हो रहा है समझिएगा अच्छे से। आठ पुरुषों की औसत आयु दो वर्ष बढ़ जाती है, दो वर्ष बढ़ गई मतलब आठ गुने दो, सोलह वर्ष बढ़ गई। कब बढ़ती है? यदि उनमें से दो पुरुषों जिनकी आयु 21 व 23 वर्ष है के स्थान पर दो नए पुरुष को लिया जाता है। पहले जो दो पुरुष थे दोस्तों उनका 21 और क्या था, 23 था। ध्यान दीजिए 21 और 23 वर्ष के थे, तो 21 और 23 जोड़ेंगे तो क्या होगा, 44। 44 वर्ष के थे, इनके स्थान पे दो आए तो क्या हो गया, औसत में क्या होगा, दो की वृद्धि यानी 16 वर्ष बढ़ेंगे ना, आठ लोगों की तो ही बढ़ेगा ना वजन, आठ दुना के 16, तो इसमें 44 में क्या करेंगे, ध्यान दीजिए, 16 जोड़ेंगे तो जो जो नए लोग आए हैं उनका क्या होगा, टोटल वजन आएगा। टोटल वजन क्या होगा, 44 16 60 वर्ष के होंगे। टोटल दोनों लोगों का वजन क्या हो जाएगा, 60 वर्ष। और यहाँ के पूछ रहे दो नए पुरुषों की औसत आयु क्या होगी, ये जो नए आए हैं दो लोग जिनका 60 वर्ष, इनका औसत तो 60 लोग है, 60 के, के, ध्यान दीजिए 60 वर्ष इनका योग आ रहा है, औसत पूछ रहा है दो है तो दो से भाग कर दीजिए, क्या होगा, 30 होगा, तभी तो 30 दुना के 60, 30 आंसर होगा। जो नए दो पुरुष आए हैं उनकी औसत आयु क्या होगी, 30 होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 11 मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है, बहुत बार ये परीक्षा में पूछा गया है और सेम क्वेश्चन पूछा गया है और ऐसे ही सेम छपता भी है। ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट, हाँ ध्यान दीजिए। क्वेश्चन ये है, चौदह छात्रों के प्राप्तांकों का औसत इकहत्तर था, लेकिन बाद में पता चला कि एक छात्र के प्राप्तांक छप्पन की जगह बयालीस, ध्यान दीजिएगा छप्पन की जगह बयालीस और दूसरे दूसरे बत्तीस की जगह चौहत्तर चढ़ा दिए गए थे, अतः सही औसत बताइए। हाँ ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, समझने का प्रयास करिए, सिंपल तरीका बता रहे हैं, ध्यान दीजिए क्या हो रहा है, गलती हुआ है कहां पे, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे चौदह छात्रों के प्राप्तांकों का औसत इकहत्तर था, बाद में क्या पता चला कि एक छात्र के प्राप्तांक छप्पन की जगह बयालीस हो गया है, यहाँ पे गलती से हुआ है, छप्पन की जगह बयालीस और दूसरे के दोस्तों बत्तीस की जगह चौहत्तर चढ़ा दिया गया है। ठीक है, तो कह रहा है सही बताइए, सही औसत बताइए, कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। हाँ चौदह छात्र हैं, इकहत्तर औसत वजन है, पूरा गुना नहीं करना है, ध्यान दीजिएगा। छप्पन की जगह क्या हुआ है, बयालीस होना चाहिए, छप्पन हो गया है क्या दोस्तों, बयालीस। ठीक है, ध्यान दीजिए। दूसरे छात्र बत्तीस की जगह पे क्या हो गया है, होना चाहिए बत्तीस, लिख क्या दिया गया है दोस्तों बताइए, चौहत्तर। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। तो आप देख सकते हैं, आप यहाँ पे दो तरीका अपना सकते हैं, आप ऐसे भी देख सकते हैं, छप्पन से होना चाहिए बयालीस, क्या हो गया है, ज्यादा होना चाहिए, कम हुआ है, कितना कम हो गया है, तो छप्पन में से दोस्तों बयालीस घटाएंगे तो चौदह, ध्यान दीजिए चौदह, चौदह क्या हुआ है, ध्यान दीजिएगा, चौदह ये कम हुआ है, ध्यान दीजिए, हाँ चौदह कम हुआ है, और इधर बत्तीस होना चाहिए, हो गया है चौहत्तर, ज्यादा हुआ है। ठीक है, लिखना चाहिए छप्पन, लिख दिया क्या बयालीस। अभी हम आप लोगों को समझा रहे हैं, समझिएगा। तो इधर क्या हो रहा है दो चार, इधर क्या हो रहा है बयालीस ज्यादा लिखा है, तो ये क्या होगा, ध्यान दीजिए, ये तो प्लस होना चाहिए और ये माइनस होना चाहिए, तभी तो सही आएगा। सभी स्टूडेंट समझिएगा।
हाँ ये प्लस होगा क्योंकि छप्पन लिखना चाहिए, बयालीस कम लिखा है तो औसत रन में क्या, औसत रन नहीं है, प्राप्तांक औसत अंक है, ठीक है। तो क्या होना चाहिए, चौदह ज्यादा होना चाहिए और बयालीस कम होना चाहिए। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। तो चौदह प्लस चौदह, ध्यान दीजिए, प्लस चौदह और माइनस बयालीस क्या होगा दोस्तों, माइनस ट्वेंटी एट। और कितने हैं, चौदह छात्र हैं, तो अट्ठाईस को चौदह से भाग कर देंगे, ठीक है। अट्ठाईस को चौदह से भाग करेंगे, चौदह दूना के अट्ठाईस, माइनस का दो आएगा। माइनस दो मतलब इकहत्तर में से माइनस दो करेंगे, ठीक है, इकहत्तर में से माइनस दो करेंगे सिक्सटी नाइन। जो सही औसत है वो सिक्सटी नाइन होना चाहिए, उनहत्तर। हाँ समझ रहे हैं? अभी देखिए, इतना नहीं समझ रहे तो एक और बात बता रहे हैं, ध्यान दीजिए। हाँ इतना अगर नहीं समझ रहे तो आप ऐसे समझिए, यहाँ पे अगर कंफ्यूज हो रहे हो, चौदह छात्रों के प्राप्तांकों का औसत क्या था, इकहत्तर था, लेकिन बाद में पता चला कि एक छात्र के प्राप्तांक छप्पन की जगह बयालीस, छप्पन की जगह पे क्या हो गया है, ध्यान दीजिए, छप्पन की जगह पे बयालीस। ये सही है, इधर इधर लिख रहे हैं सही और इधर गलती से हुआ है, ठीक है, हाँ इधर है गलत, ठीक है, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए। और क्या हुआ है, दूसरे बत्तीस की जगह चौहत्तर, बत्तीस होना चाहिए, चढ़ा क्या दिया गया, चौहत्तर, ध्यान दीजिए। अब देखिए छह दो आठ जोड़िए इधर, छह दो आठ पांच तीन आठ होना चाहिए अठासी, और इधर हुआ क्या है, चार दो छह सात चार ग्यारह, एक सौ सोलह। समझिएगा, हाँ होना चाहिए, लिखना अंक क्या होना चाहिए, अठासी होना चाहिए, लिख क्या दिया गया है एक सौ सोलह, हाँ अठासी की जगह पे एक सौ सोलह हो गया है, दोनों को जोड़ लिए, ठीक है। तो कितना ज्यादा हुआ है बताइए, यहां पे कितना ज्यादा लिखा है, एक सौ सोलह में से अठासी घटाएंगे तो क्या होगा, अट्ठाईस आएगा। क्या होगा, अट्ठाईस आएगा। अट्ठाईस क्या हुआ है, ज्यादा लिखा है, इसी अट्ठाईस को क्या करना है, माइनस करना है। तो अट्ठाईस क्या करिए, औसत में माइनस करिए, अट्ठाईस है चौदह है तो चौदह से भाग कर दीजिए, तो औसत में कितना माइनस होगा, दो, दो माइनस होगा, यानी इकहत्तर माइनस दोस्तों क्या होगा, दो, सिक्सटी नाइन। सही औसत क्या होगा बताइए, सही औसत होगा सिक्सटी नाइन। हाँ जितने भी स्टूडेंट का सिक्सटी नाइन आंसर आया है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है, समझ गए, अच्छी बात है। चलिए एक और क्वेश्चन कराते हैं, अभी और क्लियर होगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, सेम है। किसी कक्षा में पचास विद्यार्थियों के औसत अंक चौसठ रहा, यदि दो विद्यार्थी के अंक तिरासी और, ध्यान दीजिएगा, तिरासी और 24 के स्थान पर गलती से क्रमशः 38 और 42 दर्ज हो गए हैं, सही औसत क्या होगी? ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे तिरासी और 24 के स्थान पे 38 और 42, यानी तिरासी की जगह पे दोस्तों क्या हुआ है, तिरासी की जगह पे 38 हुआ है, ध्यान दीजिएगा, और 24 की जगह पे क्या हो गया है दोस्तों, 42 हुआ है। हाँ, लिखने का तरीका देखिए, यहाँ तिरासी और 24 के स्थान पे क्रमशः 38 और, यानी तिरासी की जगह पे दोस्तों 38 और 24 की जगह पे 42। अब देखिए ये आपका क्या है, सही है, ये आपका क्या है, गलती से हुआ है यानी गलत है, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे चार तीन सात आठ दो दस, एक सौ सात की स्थान पे आठ दो दस, ध्यान दीजिएगा चार तीन सात एक आठ। सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करेंगे। हाँ ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट समझने का प्रयास करिए। तिरासी की जगह पे क्या हुआ है, अड़तीस और चौबीस की जगह पे बयालीस, तो चार तीन सात आठ दो दस, एक सौ सात की जगह पे क्या हुआ है बताइएगा, अस्सी हुआ है, यानी ज्यादा की जगह पे कम हुआ है तो औसत में क्या होगी, वृद्धि होगी, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो कितना ये कम हुआ है दोस्तों, सत्ताईस। ध्यान दीजिए सभी स्टूडेंट, कितना कम हुआ है, सत्ताईस। समझ रहे हैं, आंसर दीजिए। हाँ ध्यान दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है। देखिए अस्सी बीस सौ सत्ताईस, ध्यान दीजिए सत्ताईस क्या होगा दोस्तों, सत्ताईस जो अंक है बढ़ेगा, लेकिन क्या है पचास विद्यार्थी है, तो आपको कुछ नहीं करना है, सत्ताईस बटा पचास, तो पांच दहा में पचास, पांच पच्चे पच्चीस, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिएगा, पांच पच्चे पच्चीस हो जाएगा, उसके बाद से दो है, पांच चौको बीस, यानी कि five point four by ten हो रहा है, तो ये क्या होगा, दस और कर लेंगे तो point five four, point five four बढ़ जाएगा चौसठ में, हाँ तो चौसठ दशमलव पांच चार। आंसर देखिए पहला होगा, सभी स्टूडेंट ध्यान दीजिए, ये तो सही है सत्ताईस बता रहे हैं, औसत ध्यान दीजिए, सही औसत क्या होगा, चौसठ है ना, तो ये आपका सही था तो प्लस होगा, ठीक है, सही वाले में ज्यादा है तो प्लस होगा, ठीक है, हाँ क्योंकि 107 की जगह पे 80 लिखा गया है, ठीक है, तो आंसर क्या होगा 64.54, समझ रहे हैं ना, सत्ताईस बटा पचास, पचास लोगों में बटेगा, हाँ एकदम सही, ऑप्शन नंबर पहला जितने भी स्टूडेंट का रहे हैं आप सभी स्टूडेंट सही है। हाँ समझने का प्रयास करिए, सारे क्वेश्चन समझ जाएंगे, बस आप लोगों के अंदर प्रयास होना चाहिए कि हाँ हम समझ रहे हैं, ठीक है। हाँ ठीक है, बहुत अच्छे, वेरी गुड। जितने भी स्टूडेंट का आया है ध्यान दीजिए, कुछ नहीं है, तिरासी की जगह अड़तीस और चौबीस की जगह बयालीस, तो सही 107 होना चाहिए, लेकिन लिखा क्या है 80। कितना कम लिखा है 27, यानी 27 बढ़ना चाहिए, 50 लोगों में बढ़ेगा तो 27 बटा पचास, five point four by ten, तो 10 से करेंगे तो point five four, point five four औसत बढ़ना चाहिए, तो चौसठ में पॉइंट फाइव फोर बढ़ा दीजिए तो चौसठ दशमलव पांच चार। वेरी गुड, सभी स्टूडेंट सही हो गए उम्मीद करते हैं, बहुत अच्छे, एकदम सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए तो काफी इंपॉर्टेंट है, सभी स्टूडेंट अच्छे से देखेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह है, पैंतालीस विद्यार्थियों के औसत अंक छाछठ पाए गए, 66। यदि दो विद्यार्थियों के अंक बयासी और छियालीस के स्थान पर गलती से क्रमशः अट्ठाईस और चौसठ लिख दिए गए हो तो शुद्ध औसत क्या होगा? शुद्ध औसत मतलब सही औसत। क्या हुआ है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, 45 विद्यार्थी है, छाछठ पाया गया, ठीक है। और क्या हुआ है दोस्तों, दो विद्यार्थी बयासी और छियालीस के स्थान पर, बयासी के स्थान पे क्या हुआ है दोस्तों 28, ध्यान दीजिएगा, बयासी के स्थान पर अट्ठाईस और छियालीस के स्थान पर, ध्यान दीजिएगा, छियालीस के स्थान पे क्या हो गया है, चौसठ हो गया है। ये सही था, ठीक है, और गलती से क्या हुआ है, ये हुआ है। हाँ, आंसर आप लोग दीजिए, इसका आंसर आप लोग दीजिए, ज्यादा कुछ नहीं करना है, ध्यान दीजिए। छह दो आठ, आठ चार बारह, ठीक है, यहाँ पे आठ चार बारह का दो हासिल एक, छह दो आठ एक नौ, बानवे, एक सौ अट्ठाईस की जगह पे बानवे हो गया है, ठीक है, एक सौ अट्ठाईस की जगह पे बानवे हो गया है, एक सौ अट्ठाईस की जगह पे बानवे हो गया है, तो कितना दोस्तों हुआ है छत्तीस। ध्यान दीजिए, बानवे आठ सौ और अट्ठाईस आठ छत्तीस, छत्तीस ज्यादा हुआ है। कितने दोस्तों विद्यार्थी हैं पैंतालीस, नौ चौको छत्तीस, नौ पच्चे पैंतालीस, ठीक है, फोर बाई फाइव है, क्या है फोर बाई फाइव है, तो पांच अट्ठे चालीस। ध्यान दीजिए, यहां पे समझिएगा, यहां पे समझिए, यहां पे समझिए, हाँ, चार को पांच से भाग करना है, ध्यान दीजिए, आप लोग भी आंसर गलत ही देखते हैं, कुछ भी आंसर दे दो सभी स्टूडेंट वही बोलने लगते हैं। ध्यान दीजिए, दशमलव लगाएंगे, जीरो बढ़ाएंगे, तो पांच अट्ठे क्या होगा चालीस होगा, ठीक है, तो क्या होगा छाछठ में पॉइंट एट बढ़ेगा, ठीक है, हाँ छाछठ में क्या होगा प्लस होगा पॉइंट एट, तो क्या होगा छाछठ दशमलव आठ, हाँ ऑप्शन नंबर बी होगा, वेरी गुड, हाँ ऑप्शन नंबर बी होगा।
हाँ, कुछ स्टूडेंट आंसर देने के बाद गलत भी आंसर होता है तो उसी आंसर को मानने लगते हैं। नहीं, आंसर क्या होगा? छाछठ दशमलव आठ होगा। यहाँ पे भाग करना सीखिए। भाग क्या आया यहाँ पे? फोर बाई फाइव आया है। ये देखिए छत्तीस बड़ा है, ध्यान दीजिएगा, यहां से यहां क्या हुआ है? छत्तीस बड़ा है। सभी स्टूडेंट ध्यान देंगे। हाँ छत्तीस, और टोटल विद्यार्थी क्या है? पैंतालीस। तो छत्तीस को पैंतालीस से भाग किए, नौ पचे पैंतालीस, नौ चौको छत्तीस, चार बटा पांच। चार बटा पांच का मतलब क्या होता है? पांच अट्ठे चालीस, पॉइंट एट। हाँ पॉइंट एट होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर बी होगा। जितने भी स्टूडेंट का ऑप्शन नंबर बी आ रहा है, आप सभी स्टूडेंट एकदम सही है। दोस्तों उम्मीद करते हैं आज की क्लास आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा, सारे क्वेश्चन बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। किसी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट है तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, उस क्वेश्चन को दोबारा हम समझा देंगे। वैसे यहाँ पे आप लोगों को डाउट एक भी परसेंट की नहीं होनी चाहिए, क्योंकि सारी चीजें हम एकदम basic से, जीरो लेवल से चैप्टर बाय चैप्टर क्लियर करते हुए चल रहे हैं। बस आप लोगों को तैयारी करना है, मन लगा के पढ़ना है। और साथ ही साथ अगर आप किसी अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम आप लोगों को बता दें, एग्जाम की संपूर्ण तैयारी हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन के लिए कराई जा रही है SSC MAKER के ऐप पे। तो आप सभी लोग SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, कमेंट बॉक्स में भी है। हम आपको बता दें, अगर आप SSC CGL 2022 एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आरंभ बैच चल रहा है, SSC gd 2022 के लिए फौजी बैच चल रहा है, SSC CHSL 2022 के लिए आपके लिए चल रहा है sure selection batch, SSC MTS 2022 के लिए भी श्योर सिलेक्शन बैच चल रहा है। तो इन सभी एग्जाम की तैयारी या अन्य किसी अन्य एग्जाम की भी आप तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी SSC MAKER ऐप पे क्लासेस चल रही हैं। और सभी की सभी जो भी क्लासेस होती है SSC MAKER के ऐप पे, वो जीरो लेवल से, basic से और चैप्टर बाय चैप्टर चल रही है। और कम फी में आप लोगों को बेहतर कंटेंट दिया जा रहा है, जिसे आप पढ़ के 100% अपना सिलेक्शन सुनिश्चित कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ मैथ्स पढ़ना चाहते हैं तो मैथ्स के लिए भी क्लासेस एकदम basic से चली हुई है। यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए क्लासेस चली हुई है स्पेशल बैच, जिसमें आपकी यूपी पुलिस कांस्टेबल की सभी आपकी जो सिलेबस में सब्जेक्ट है पूरा बहुत ही अच्छे तरीके से क्लियर किया गया है। और हम आपको बता दें, अगर आप कंप्लीट मैथ और रीजनिंग की कोर्स लेना चाहते हैं तो वो भी चला हुआ है SSC MAKER के ऐप पे। और हम आपको बता दें, SSC MAKER का आप सभी लोग एग्जाम प्रिपरेशन जो ऐप है, इसको आप सभी लोग क्या करेंगे, पहले तो आप लोग Download कर लेंगे, ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए मोबाइल में और इससे जुड़ जाइए। और आगामी किसी भी एग्जाम की आप तैयारी करेंगे तो आप एक बार ऐप पे विजिट करेंगे, देखेंगे उन सभी एग्जाम की बहुत ही शानदार तरीके से और जबरदस्त टीम के साथ आपकी तैयारी कराई जा रही है। तो आप लोग क्या करें, अभी SSC MAKER का ऐप Download कर लीजिए, जुड़ जाइए और मन लगा के तैयारी करिए और अपना सिलेक्शन 100% सुनिश्चित करिए। Thank you.